नमस्कार, RAMRAJI inter college narayanpur pritampur Hirapur ambedkar nagar के वर्चुअल क्लास में आपका स्वागत है। मैं रिंकू यादव आज की इस वीडियो में पढ़ाऊँ क्लास टेंथ का फिजिक्स। और क्लास टेंथ के फिजिक्स में मैं electricity विद्युत का विद्युत लेसन पढ़ा रहा हूँ। और विद्युत लेसन में मैं कुछ numericals होते हैं, प्रश्नों को हल करा रहा हूँ। ठीक है, प्रश्नों को प्रश्नों का हल करा रहा हूँ। ठीक है, चलिए इसी क्रम में इस वीडियो में भी जो है कुछ numericals को हल कर किया जाए। ठीक है, चलिए चलते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन है कि 220 वोल्ट की विद्युत लाइन का उपयोग किए जाने वाले बहुत से बल्बों का अनुमतांक, अनुमतांक क्या अनुमतांक 10 वाट है। अनुमतांक मीन्स आप पावर से कर सकते हो, किससे? पावर से कर सकते हो। यदि 220 वोल्ट की लाइन से अनुमत अधिकतम विद्युत धारा फाइव ए है तो इस लाइन के दो तारों के बीच कितने बल्ब पावर श्रेणी में, श्रेणी कौन से है? पावर श्रेणी में संयोजित किया जा सकता है। ठीक है, चलिए इसको हम हल करते हैं। ठीक है, देखिए क्वेश्चन को आप नोट कर लेना, उसके बाद हम सॉल्यूशन देखेंगे। ठीक है, चलिए सॉल्यूशन देखते हैं। सॉल्यूशन देखिए क्या है। अब देखिए कर कह रहा है, अब मान लेते हैं, ठीक है, मान लेते हैं कि प्रतिरोध जो है, हम सबसे पहले प्रतिरोध माना बल्ब का, बल्ब का प्रतिरोध कितना है, आर। ठीक है, आप नोट करते चलना। ठीक है, अब उसके बाद हमने सूत्र, उस फार्मूले से फार्मूला पढ़ा, I equal to V by R, हमने ये पढ़ा है। ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या था कि जो विभवांतर दिया है कितने परिपथ का, तो 220 वोल्टेज यही दिया है।
और जो आई दिया, धारा दिया, वो हमको दिया है फाइव एम्पियर, ठीक है। और उसके बाद जो पावर दिया है पी इक्वल टू वे दस हो, ठीक है। अनुमतांक जो दिया है कितने का, दस वाट का। तो यदि हम शक्ति से देखें, पावर से देखें, तो हमें किसमें किसमें आई वी के सॉरी आर और जो पावर हमको निकालना आर और वी के संबंध में निकालना है, आर और वी के संबंध में। अब आर और वी के संबंध में जो हमने पावर पढ़ा था वो R equal to V square बटा पी, ये फार्मूला था, ठीक है। क्या था ये फार्मूला था, है ना। इसके बाद अब आपका क्या करोगे, इसके मान पे रखोगे इसको, ठीक है। इसके मान पे इसको क्या करना आपको रखना है। थोड़ा सा मैं मिटा दूं, ठीक है। नोट्स करते रहना, नोट बनाते चलना साथ में, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या होगा। अब हम करेंगे आर बराबर हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, दो सौ बीस गुणे दो सौ बीस और सॉरी दो सौ बीस गुणे दो सौ बीस बटे पावर कितना था, टेन वाट। ये कट गया, अब आ गया बाईस बाईस सैया में चार सौ चौरासी होता है। ये आर बराबर कितना आ गया, आर बराबर आ गया चार सौ अस्सी ओम। अब आप यहाँ तक का नोट करते रहिए, ठीक है। आर बराबर चार सौ, चार हज़ार आठ सौ चालीस ओम, ठीक है। आप इसको जितना मैं बताते चलूँ वैसे आप लोग को नोट करते चलिएगा। चलिए इसको मैं मिटा देता हूँ पूरा ही, उसके बाद फिर बताता हूँ, ठीक है। चलिए अब उसके बाद देखिए क्या है, हम मानते हैं कि माना क्या यन बल्ब जुड़ेंगे, यन बल्ब जुड़ेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे और किसमें जोड़ना है, देखिए लिखा था पावर श्रेणी में। पावर श्रेणी मतलब समांतर क्रम, पावर श्रेणी में। तो क्या होगा, वन बाई आर, हमने फार्मूला पढ़ा था one by R equal to one by R one plus one by R two plus one by R three plus one by R four, ऐसे करके वन बाई एन तक, है ना, आर एन तक, ठीक है, यहाँ तक। अब उसके बाद क्या करोगे आप, one by R equal to one by कितना हो गया, अड़तालीस सौ चालीस ओम प्लस वन बाई अड़तालीस सौ चालीस ओम प्लस वन बाई अड़तालीस सौ चालीस ओम, अड़तालीस सौ चालीस ओम, कहाँ तक, वन बाई एन तक, ठीक है, यहाँ तक। मैं फिर से मिटा रहा हूँ, आप नोट करते बनाते चलना। ये जो नीचे लिखा गया वन बाई चार सौ कितना, अड़तालीस सौ चालीस ओम, अड़तालीस सौ चालीस, अड़तालीस सौ चालीस, ठीक है, इसमें आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए देखिए अब क्या होगा, अब आर बराबर हो जाएगा, ठीक है, आर बराबर, ये आर है, आर बराबर हो जाएगा अड़तालीस सौ चालीस बटा एन ओम, ठीक है। अब हम फिर क्या करेंगे, हमने पढ़ा था आर बराबर वी बाई आई, ये पढ़ा था, या फिर कर सकते हो कि आई इक्वल टू वी बटा आर. अब आई हमें पाँच एम्पियर था और वी हमें कितना था, दो सौ बीस वोल्टेज बटा ये कितना, चार हज़ार आठ सौ चालीस बटा आर कितना था, एन। अब बाह्य पदों का गुणा बाह्य पदों से, अंतः पदों का गुणा अंतः पदों से, तो फाइव पर तो हो जाएगा फाइव, फाइव बराबर हो जाएगा कितना, दो सौ बीस बट गुणे एन बटा अड़तालीस चालीस, जीरो जीरो यहाँ से कट गया, बाईस बाईस में इतना हो गया, ठीक है। अब, अब आप गुणा कर दो, एन बराबर कितना हो जाएगा, बाईस पच्चे एक सौ दस, ठीक है। अब यहाँ देखिए एन बराबर हो गया एक सौ दस, यानी बल्बों की जो संख्या होगी एक सौ दस बल्ब लिख दीजिए, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, यही आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन चलते हैं। ये क्वेश्चन आप नोट कर लेना, हो सकता है आपको समझ में आ गया हो, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं, देखते हैं कि दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है।
देखिए दूसरा क्वेश्चन, दिए गए परिपथ में सेल का आंतरिक प्रतिरोध एक ओम है तो विद्युत वाहक बल इतना है। ठीक है, ये आकृति दिया गया है, क्या है, जो एक ओम है प्रतिरोध, विद्युत वाहक बल यानी वी कितना बीस वोल्ट है। इस प्रकार की आकृति है। कह रहा कि ज्ञात कीजिए कि परिपथ का संपूर्ण प्रतिरोध ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना? संपूर्ण प्रतिरोध ज्ञात करना है। दूसरा क्या है? दूसरा कह रहा है कि विद्युत धारा भी ज्ञात करनी है और ए और बी का विभवांतर भी ज्ञात करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम चलते हैं, देखते हैं सॉल्यूशन क्या होगा। ठीक है, सॉल्यूशन यदि मैं यहीं से बताऊं, ठीक है, चलिए देखिए यहीं सॉल्यूशन, उसके बाद मैं दिखा दूंगा सॉल्यूशन। देखिए आर वन और आर टू, आर वन और आर टू क्या है, ये देखिए यहाँ से ये ये इसको आर वन मान लो, इसको are to मान लो। ठीक है, ये दोनों किस में है? श्रेणी क्रम में है। ये दोनों किस में है? श्रेणी क्रम में। जब श्रेणी क्रम में है तो श्रेणी क्रम में R one plus R one व are to. ठीक है, अब क्या करोगे, इनको आप जोड़ लो, क्या करोगे, जोड़ लोगे तो ये हो जाएगा चार प्लस टू बराबर सिक्स ओम। ये आपको पता चल गया। अब देखिए ठीक है, अब चलते हैं, अब सिक्स ओम हो गया। अब मैं फिर से इसको मिटा दूँ, यहाँ से आप नोट करते चलिएगा, श्रेणी क्रम में मिल गया है। ठीक है, अब देखिए ये ये इसके टोटल दोनों के समांतर, ये क्या है, समांतर क्रम में, इसमें अब समांतर क्रम में, समांतर क्रम में जोड़ो। जब समांतर क्रम में जोड़ोगे आप तो क्या आ जाएगा, देखिए फिर आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा, एक बटा छः, इसका ऊपर वाला कितना था, एक बटा छः प्लस एक बटा छः, तो ये हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स एल सी एम हो जाएगा, ये एक प्लस एक बराबर दो बटा छः यानी तीन, आर बराबर कितना हो गया, तीन यहाँ आ गया। ठीक है, तीन ओम ये हो गया और तीन ओम वो था। ठीक है, अब चलते हैं, चलिए ये हो गया एक बटा तीन, ये हो गया। अब एक और इसका तुल्य प्रतिरोध हम जब निकालेंगे, इसका क्या तुल्य प्रतिरोध, जब तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तुल्य प्रतिरोध, जब तुल्य प्रतिरोध निकलेगा तो ये हो जाएगा क्या? कि तीन प्लस छः बराबर नौ, तीन प्लस छः बराबर नौ, यहाँ तक ये हो गया नौ ओम। ठीक है, आप नोट करते चलना, ये ओम है। चलिए और इसके आगे चलते हैं। अब जो हो गया, जो पहले का आंसर, ये कितना कुल प्रतिरोध कितना हो गया, तो पहले का जो पहले का जो आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, नौ ओम। कितना, नौ ओम आंसर। ठीक है, ये पहले का आंसर हो गया। दूसरा पूछ रहा है कि विद्युत धारा, टोटल क्या, विद्युत धारा पूछ रहा है। चलिए इसको यहाँ से, तो विद्युत धारा जब पूछ रहा है तो ये क्या होगा कि आप जानते हो आई बराबर आई बराबर ई बटा विद्युत बाहुबल बटा आर प्लस आर होता है, ये फार्मूला है। ठीक है, अब क्या करोगे, यहाँ देखिए 220 वोल्टेज है, सॉरी 20 वोल्टेज है, आप 20 वोल्ट करोगे। ठीक है, अब प्लस वोल्ट बटे क्या नौ ओम और प्रतिरोध कितना आया था, नौ ओम प्लस एक ओम, ये एक बचा है। ठीक है, एक ओम, ठीक है, नौ एक दस ओम हो गया, तो बीस बटा दस बराबर ये कितना, टू एम्पियर। धारा कितना हो जाएगा, टू एम्पियर। ये दूसरे का क्वेश्चन है, ये आंसर कितने का हो गया, दूसरे का हो गया। चलिए तीसरे का हम देखते हैं। तीसरे का बिंदुओं ए व बी के बीच विभवांतर। अब विभवांतर हमको ज्ञात करना है, तो आप जानते हैं कि हमने एक फार्मूला पढ़ा था, V equal to I R, धारा और प्रतिरोध के बीच में हमें विभवांतर निकालना है, तो हमें फार्मूला इसको अप्लाई करना है। जब इसको अप्लाई करेंगे, धारा दो एम्पियर है और जो प्रतिरोध निकला है, कौन सा प्रतिरोध, प्रतिरोध जो समांतर क्रम में निकला है प्रतिरोध, तो वो ए और बी के है ना, ए और बी के जो समांतर क्रम में प्रतिरोध निकला है तो तीन निकला है, तो तीन दूना छः वोल्ट। विभवांतर कितना होगा, ए और बी के मध्य का विभवांतर होगा छः वोल्ट, यानी यहाँ से यहाँ तक का जो विभवांतर का जो विभवांतर होगा छः वोल्ट होगा। ये तीसरे का आंसर है। ठीक है, चलिए चौथा चलते हैं और क्वेश्चन देखते हैं आगे का।
देखिए क्वेश्चन ये है कि दिए गए परिपथ में ज्ञात कीजिए। ये परिपथ दिया गया आपके सामने और उसके बाद कह रहा है कि ए और बी के मध्य, ए और बी के मध्य प्रतिरोध ज्ञात करना है, ठीक है। दूसरा परिपथ में प्रवाहित धारा भी ज्ञात करना है। तीसरा ए और बी विभवांतर भी ज्ञात करना। तीन ओम के प्रतिरोध के सिरों का विभवांतर। चार क्वेश्चन इसमें बनते हैं। चलिए हम पहला ज्ञात करते हैं, देखिए, ठीक है। चलिए हम इसको देखिए क्या करते हैं, ऐसे डिवाइड कर देते हैं R one R two R three के माध्यम से, ठीक है। चलिए इसको देखिए, हम क्या करेंगे, इसको कर देते हैं आर वन, इसको कर देते हैं are to और इसको कर देते हैं आर थ्री और इसको कर देते हैं आर फोर. अब आप थोड़ा सा इसको केयर कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ देखिए विभवांतर लगा दस वोल्ट का, ये ओम, ठीक है, और एक और है, ठीक है, इतना आपका बनता है। चलिए हम देखेंगे ए और बी के मध्य में सिर्फ इतने के, ए और बी के यहाँ से यहाँ तक का, ठीक है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ कलर थोड़ा सा मैं बदल दूँ तो हल करूँ, ठीक है, इससे। अब देखिए जब हल करेंगे पहला क्वेश्चन, ठीक है, देखिए आर वन और are to क्या है, श्रेणी क्रम में, इसलिए हम इसका जो तुल्य प्रतिरोध होगा तो आर वन का क्या हो जाएगा, आर वन बराबर, ठीक है, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा कि चार प्लस दो हो जाएगा बराबर सिक्स हो जाएगा, ठीक है, सिक्स ओम। दूसरा क्या, और उसके बाद ये R three R four, R three और आर फोर क्या है, श्रेणी क्रम में, तो इसका जो प्रतिरोध हो जाएगा, तुलनात्मक प्रतिरोध, ये हो जाएगा कितना, दो ओम है और एक ओम है, तो दो प्लस एक बराबर छः ओम, ठीक है। अब आर वन और are to, ये, ये जो है, ये आर वन व are to, ये किसमें है, समांतर क्रम में। जब समांतर श्रेणी क्रम में है तो आप क्या करोगे, वन बटा आर वन प्लस वन बटा are to, अब इसको जोड़ लोगे, जब जोड़ोगे तो ये आ जाएगा एक बटा छः प्लस एक बटा तीन, अब ये छः हो गया, एक प्लस दो यानी दो एक तीन बटा तीन बटा छः, यानी ये कितना आ गया? दो। यहाँ से मैं मिटा दूँ, आप नोट करते रहिएगा, नोट कर लीजिए, उसके बाद मैं मिटा दे रहा हूँ। यहाँ जो आर बराबर आ गया, ये आ गया दो, ठीक है। चलिए अब यहाँ से तुलनात्मक तुल्य प्रतिरोध निकल ही गया, आंसर यही होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, पूरे को मिटा देते हैं, ठीक है, ओके, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, ये मध्य प्रतिरोध इतना कितना हो गया? दो ओम का हो गया। अब दूसरा देखिए क्या कह रहा है, इसको हल करना है हमको, ठीक है। दूसरा क्या करना है, परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। भाई तुल्य प्रतिरोध हमने अभी आर इसका निकाला पूरे का, यहाँ से ए और बी का, तो हमने निकाला है कितना, तीन ओम, सॉरी दो ओम, कितना निकाला है, दो ओम, ठीक है। अब कुल तुल्य निकालना है, यानी सारा प्रतिरोध निकालना, तो आप क्या करोगे कि यहाँ हो जाएगा दो और प्लस एक यहाँ है तीन, बराबर ये कितना, पाँच ओम। यही आपका हो जाएगा आंसर दूसरे का, ठीक है, दूसरे का आंसर हो गया। चलिए मिटा दे रहे हैं तीसरा क्वेश्चन। देखिए तीसरा क्या है, तीसरा है ए और बी के मध्य का विभवांतर। क्या निकालना है, विभवांतर। विभवांतर के लिए आपको हमने बताया है कि जो फार्मूला होता है वे आई और आर के बीच में निकाला जाता है। तो फार्मूला था ये V equal to I R, आपको बहुत अच्छे से पता है। अब हमें मिला था आई एम्पियर, जो धारा मिली थी दो एम्पियर की धारा मिली थी, प्रतिरोध कितना लिखा था दो एम्पियर, तो दो दूना चार वोल्ट। ये हो गया तीसरे का, ये जो हुआ वो किसका हुआ, तीसरे का आंसर हो गया, ठीक है। अब उसके बाद चलते हैं चौथा। चौथा क्या रहा, तीन ओम के प्रतिरोधों का विभवांतर। तीन ओम के प्रतिरोधों का, देखिए यहाँ लिखा तीन ओम के प्रतिरोधों का, तो हमें सिंपल सी भाषा है, क्या करना है, हमें करना वही है, फिर से भी वही लगा V equal to I R, ठीक है। V equal to I ampere कितनी धारा, दो गुणे आर कितना, तीन ओम के लिए निकाला, तीन दूना छः वोल्ट। ये हो गया किसका, ये हो गया तीसरे का, ठीक है, चौथे का आंसर, ठीक है, ओके। बस इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।